आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आधा कप गेहूं के आटे की बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। इस नाश्ते को आप आपका जब मन चाहे सुबह नाश्ते में या शाम की चाय के साथ बना सकते हैं। 10 मिनट में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं कविता जैन और स्वागत है आपका मेरे चैनल Kavita's Creative creations पर। सबसे पहले एक बाउल में लेंगे आधा कप दही। इसी में हम डालेंगे आधा कप पानी। अब दोनों को अच्छे से चम्मच की मदद से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे आधा कप गेहूं का आटा और दोनों को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इस तरह से बैटर तैयार कर लें। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1/4 चम्मच जीरा। आप इसमें अपनी पसंद के अनुसार और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें 1/4 कप सूजी भी डाली है। सूजी का क्लिप मुझसे स्किप हो गया है तो आप इसमें सूजी ज़रूर डालें। इससे ये जो नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा बनेगा। बैटर पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच इनो। अब इनो के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इससे जो हमारा इनो है वो एक्टिव हो जाएगा। अब इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इनो आप जब ही डालें जब इसका नाश्ता तैयार करें। बाकी पूरी तैयारी आप पहले से करके रख सकते हैं। मैं ये नाश्ता अप्पे पैन में बना रही हूँ तो हम इसे एक एक बूंद तेल से ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़े थोड़े राई के दाने डालेंगे। राई जैसे ही चटक जाएगी वैसे ही बैटर को हिलाते हुए एक एक चम्मच करके बैटर हम इसमें डाल देंगे। अब इसे एक प्लेट से ढक के रख देंगे और 1-2 मिनट इसे धीमी आंच पर ऐसे ही पकने देंगे। 1-2 मिनट बाद हम इन्हें चेक करेंगे कि ये नीचे से अच्छे से सिक चुके हैं। अब इन्हें पलटकर हम दूसरी तरफ से भी ऐसे ही सेक लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल लगा देंगे।
अब दूसरी तरफ से भी हम इन्हें पलट कर चेक कर लेंगे। दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। लीजिए, तैयार है हमारा गेहूं के आटे का बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा सा nashta. आप इसे गर्मा-गर्म हरी पुदीने की चटनी या सॉस के साथ सर्व करें।